क्लिक दे बेल आइकन तो फीडियो फॉप्रs पारे ध्यूक के अंदर हम इस वीडियो mbड़ unfair डॉर्फ सिर्फ इकनॉमिक्स के अंदर हम बात और जबात कई तो बहुत जदा इंपर्टेंब तरह इसौन का मतलब कई है total utility क्या होता है marginal utility क्या होता है हम इन सभी terms को इस video के अंदर समझने वाले हैं अभी हमने इस chapter के अंदर theory of demand and supply में we have entered our second unit जिसका नाम है theory of consumer behavior उसके अंदर आपको consumer क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है कितना demand कर रहा है कैसे consume कर रहा है वो आपको समझने के लिए आपको पता होना चाहिए कि utility word का importance क्या है तो इस video के अंदर हम समझेंगे utility के definition utility के types में हम total और marginal उनकी equations को हम समझेंगे और साथ में हम यह भी देखेंगे कि marginal utility का जो concept है उसके अंदर क्या क्या assumptions use किये गए है ठीक है तो चली दोस्तो स्टार्ट करते है इस बहुत ही अच्छे इंट्रेस्टिंग topic को let's start तो दोस्तो यहां पर जो word आपके सामने है वो क्या है utility yes तो हमें सबसे पहले यह समझना है कि इस utility का word का मतलब होता क्या है utility को हम इन जनरल लैंग्विज क्या बोलते है कि कि किसी जब हम economy से बात करते हैं तो बहुत ही जादा अलग-अलग बात है यानि कि usefulness हर चीज की हो ना हो but utility हमेशा हर चीज की होती है इसके अंदर एक example हम देख सकते हैं जैसे है alcohol या फिर हम बात करें drugs की अब इन cases में क्या हो रहा है यह cases में alcohol की usefulness तो नहीं है अगर आप health wise बात करेंगे तो आप बोलेंगे it is not useful right आप drugs की बात करेंगे health wise तो आप बोलेंगे it is not useful right तो usefulness भले ही ना हो but utility तो है क्यों क्यों क्योंकि utility मतलब होता है कि किसी बीग चीज को यानि कि satisfying power कि किसी भी community की होती है उसे utility बोला जाता है बिल्कुल सही तो इसके अगर हम definition देखेंगे तो utility की definition हमने last video में देखी है बट मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा connect करना चाहता हूँ utility की definition से जिससे आगे आपको समझ में आएगा कि इसके अंदर और क्या-क्या types है okay so utility की definition हमें देखी थी that it is a want satisfying power बराल बात है तो किसी भी want को satisfy करने की कितनी power है उसको हम utility कहते हैं किसकी उस product की तो अगर मैंने आपको यह कहा कि कोई भी commodity की कितनी utility है तो आप क्या देखेंगे कि जिस purpose के लिए आपने उसको खरीदा था उस purpose को satisfy करने में वो कितना section रहा वो कितना possible रहा उसकी कितनी power थी ठीक है इतना ही नहीं है यह है सिर्फ commodity की तरफ से definition नहीं बनी है यह definition also is connected from a consumer point of view as well एक consumer है who is willing to buy और willing to purchase यह भी होना चाहिए यह अगर कोई भी person या consumer purchase करने के लिए तयार ही नहीं है spend करने के लिए तयार ही नहीं है तो फिर वो आदमी कोई भी चीज़ खरीदे का कैसे और तब तक हम उसकी utility को कैसे यहां पर हम measure कर पाएंगे so a consumer who is willing to purchase और spend on a stock of a commodity कितने भी units खरीदे वो उस commodity के हम क्या बोलेंगे कि एक unit खरीदने पर हमारी कितनी यह पर want satisfy हो रही है उसको हम utility बोला जाएगा बराबर है मतलब one unit को हम measure करेंगे one utility से तो सर utility का कोई measure करने का तरीका है क्या utility कोई physical चीज़ तो है नहीं जिसको हम measure कर सकते हैं मतलब को cardinal numbers हम कैसे दे पाएंगे उसको तो यहां पर हम आगे देखेंगे utility के natures में और assumptions में कि यहां पर किया अजियूम किया जा रहा है सबसे पहली बात कि हम utility को measure कर सकते हैं इन numbers मतलब कि मैंने अगर एक कोई भी product use किया consume किया तो मुझे 10 utils या फिर मुझे 10 satisfying power मिली वहां से बराबर ऐसा बोला जाता है और यह assumption है और जितने भी economist है उन्होंने इसी तरीके से यहां पर इस चीज को अपनाया है so so यह देखी क्या हमने यह देखी हमने utility की definition yes मतलब की utility आखिरकार है क्या तो हमने पहले देख लें कि usefulness से थोड़ी सी अलग चीज है okay example हमने alcohol और drugs कर लिया था यहां पर but what it is it is a want satisfying power of a commodity हर commodity क अंदर यह आपकी want to satisfy करने की power होती ही होती है but अगर consumer point of view से भी discuss किया जाए तो अगर consumer willing ही नहीं है और पैसे खर्च करने लिए तयार नहीं है तो हम utility कैसे करेंगे जैसे मैंने आपको बोल रहा हूं में बैठे बैठे कि यह जो pencil है ना apple का apple का pencil ना इतना अच्छा नहीं है तो सामिवाल पुछे का आपने use किया है क्या नहीं आप खरीदने वाले क्या नहीं तो फिर आप कैसे बोल सकते हैं कि इतना अच्छा नहीं है मतलब तक आपने कोई money spend नहीं किया है तब तक आप उसको किस चीज से compare करेंगे means आप उसको worth it कैसे बोलेंगे आप कहीं कि रेस्टर किया आपने कुछ money spend किया उसके अगेंस में आपको जो satisfaction मिला उन दोनों को आपने जब compare किया तो आपको समझ में आया कि इसकी utility कितनी है इसी लिए यह जरूरी है कि consumer is willing to purchase और buy आगर ऐसा नहीं होगा घर बेटे बेटे आप किसी भी चीज़ की utility measure नहीं कर पाएंगे तो यह से नहीं units of commodity आप consume कर रहे हो पर इस तरीके से हम देखे तो हर एक unit का अपने आप में हर एक utility तैयार हो जाएगी ठीक है तो यह हमने देख लिया utility refination आईए अब मैं आपको बताता हूं कि इस वीडियो में utility तो मैं आपको बता दिया हम और क्या-क्या cover करने वाले है utility से related हम क् what we will cover in this video what is utility yes obviously यह में आपको बताया बट आप हमको देखना है कि total और marginal यह दोनों अलग-अलग types of utilities है तो इनका मतलब क्या है इनके definition क्या है क्या इनका कोई formula है इनको पता करने के लिए और इसको logical पैदिके समझेंगे बिल्कुल भी रटेंगे रही इसके बात में हम देखे लिए हमने उसके लिए assumptions create करे हैं बने एकोनोमिस लोगों ने पहले बोल दिया है कि अगर marginal utility को आपको यूज करना है ना और समझना है तो आपको कुछ चीज़ा अजीम करके ही चलनी होगी ठीक है तो यह तीन पॉइंट्स हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं चली total means पूरी तरीके से पूरा अगर मैं commodity को consume कर लूँगा तो मुझे कितनी utility मिलेगी येस तो यहां पर total का जो मतलब है वो क्या होगा कि जैसे आपने एक chocolate खरी दी मैं example देता हूं dairy milk का अपने बार खरीदा राइट अब उस एक बार के अंदर पूरे dairy milk में total कितने cubes हैं let's say cube consume किया फिर दूसरा किया फिर तीसरा किया फिर चौथा किया ऐसे करके आपने पूरी chocolate आपने खाली okay so पहला cube जब आपने consume किया ना तो आपको बहुत अच्छा रखाओ सबसे पहला पीच जब dairy milk का मूह में गया आहा मज़ा आया तो आपने कहा कि let's say मुझे 10 utils या फिर 10 power कि मुझे यहाँ पर satisfaction मिली okay जब आपने दूसरा क्यूब खाया तो आपको 8 मिली जब आपने तीसरा खाया तो आपको थोड़ी और कम मिली मतलब आपने क्या सिर्फ 4 ही मिली है मुझको okay फिर जब आपने चौथा खाया तो 2 पाच्वा खाया तो 0 मतलब आपके इच्छा खत गया और आपकी तबियत खराब होने वाली थी तो भी आपने खाये तो लास्ट के 3 क्यूब में आपको 0 के भी आप नीचे चले गया बराबर है मतलब कि आपको satisfaction आना बंद हो गया आप यह जो मैंने आपको example दिया है इसमें मैं आपको अगर schedule में पूरे यह चीज डालू त तो देखें वो कैसी दिखेंगी तो टोटल यूटिलिटी हम देखने कोशिश कर रहे हैं यह है आपका एक बार ठीक है तो यहां पर आपको यहां पर satisfaction मिलते जा रहा है ठीक है इस तरीके जगर हम समझते हैं तो बहुत सिंपल सा कड़ी थे ज्यादा टाइम इसमें लगाए करेंगे नहीं हम तो जैसे-जैसे मैं एक एक क्यूब करते जाए रहा हूं सिक्स तक हम देखते हैं चलिए तो पहले आपको टैन का satisfaction था फिर आपको आठ का था फिर छे का था फिर आपको तीन का था फिर आपको दो का था और फिर आपको कुछ भी satisfaction नहीं मिला है ठीक है अब satisfaction यहाँ पर नहीं मिला है तो यह क्या है यह इसमें आपको डिवाइडेशन करना होगा टोटल यूटिलिटी का और मार्जिनल यूटिलिटी का मार्जिनल यूटिलिटी मतलब अगर मैं आप से यह कहूं कि यह मेरा टोटल है मतलब अभी तक मैंने पहला पीस खाया तो मुझे 10 की मुझे यहाँ पर satisfaction मिली सबसे ज्यादा पहला पीस खाते ही मुझे सबसे ज्यादा लगा तो 10 में से 10 का मुझे मार्जिनल यूटिलिटी भी मिल गई जब मैंने अगला खाया तो मुझे टोटल आठ ही मिली मतलब मुझे अगले पीस से सिफ दो की ही मुझे को यहाँ पर मार्जिनल यूटिलिटी मिली मैं अगला पीस जैसे इसे consume करते जाऊंगा तो मुझे मेरी यूटिलिटी में कितना increment होते जा रहा है वो मेरा margin utility होता है और totality में जो होता है वो मेरा total utility होता है तो यहाँ पर दोस्तों यह जो मेरा है 10, 8, 6, 3, 2 यह मेरा satisfaction है तो सही बट यह satisfaction मेरा एक एक पीस से है एक एक cube से जो निकला हुआ है मतलब 1st cube से मुझे 10 का मिला 2nd से मुझे 8 का मिला 3rd से मुझे 6 का मिला 3 का मिला 2 का मिला और फिर मुझे satisfaction मिला ही नहीं ठीक है अगर मैं total इसका निकालते जाओं तो कैसे निकलेगा 10, 18 मतलब यह मेरा total satisfaction होता जाएगा राइट? यह मेरा total हो गया 18 का satisfaction मुझे अभी तक मिल चुका है फिर जब मैंने 3rd cube consume किया तो मुझे 18 प्लस 6 मुझे इसे किस 24 का यहाँ पर total मिल गया 27 मिला 29 मिला बराबर है 29 के बाद में अब मुझे satisfaction मिलना बंद हो गया मतलब 6th piece के बाद में 29 पर ही खड़ा हूँ अब अगर मैंने इसके बाद में एक और piece consume कर लिया 7, 8 और 9 तक में चले गया तो मैंने जबर्दस्ति खाया है तो मेरा satisfaction अभी तक तो 29 पर रुख गया था अब यह satisfaction मेरा decrease होना चलो जाएगा 27 25 और 20 बराबर है तो मेरा क्या हो गया यहाँ पर satisfaction मेरा margin utility कितनी होते गई minus 2 29 minus 27 minus 2 हो जाएगी मेरी बराबर है फिर again मेरी कितनी हो जाएगी यहाँ पर वापीस क्या हो जाएगी minus 2 और फिर again यहाँ पर मेरा 5 और कम हो गए तो minus 5 इस तरीके से मेरी utility minus में भी जा सकती है तो अभी मैंने जो आपको example दिया है यह मैंने example दिया है आपको जिसमें total और marginal दोनों आ चुके होंगे अब मैं अगर इनको आपको formula और definition के साथ में समझाओ तो खुछ इस तरीके से दिखेगी आईए देखते हो देखिए total utility में assuming that utility is measurable and additive इनका कहना है कि हम यह assume कर रहें क्या कर रहे है हम यह assume कर रहे है कि जो utility है ना उसको हम measure कर सकते है क्या कर सकते हैं तो हम assume कर रहे हैं कर सकते हैं जैसे हमने यह देखा कि हमने एक cube consume किया तो हमको 5 की utility मिली अभी 5 क्या होता है इसा कुछ हो सकता है क्या हमने सिर्फ उसको मेजर किया है और एडिटिव यानि कि उसको एड़ किया जा सकता है क्यों पहले से पांच मिला दूसरे से चाल मिला तो तो कितना मिल गया मुझे तो कि दूसरे से लिया तीशरे कि उसे चौत यूप से जो भी सैटिस्वक्शन मिलते जाएगा वह सब मैं एड करते जाओंगा संब बराबर है फ्रॉम डिफरेंट उनिट्स ऑफ अ कमोडिटी कंजूम वाया कंजूमर ओके आगे क्या है total utility is the sum of marginal utilities okay marginal utilities का यह सम होती एक तरीके से जो हमने अभी किया है derived from the consumption of different units चीक है बट इसको जब हम फॉर्मॉले में डालेंगे तो खुछ इस तरीके से दिखेगा T U मतलब where T U is total utility and M U 1, M U 2 and M U N यह सब क्या है marginal utilities है of the successive units of a commodity so जब मैंने यह बोला कि 5,4 यह सब क्या रहे हैं यह सब मेरे marginal utilities है और जब मैं इंको add करते जाता हूं previous वाले के साथ में तो वह मेरा total utility बनता जाता है yes so T U is one total utility total utility का formula क्या हो जाएगा M U 1 मतलब कि marginal utility of a commodity first तो वह यह हो गया M U 2 का यहां पर हो गया M U N मैंने कि जितने भी यहां पर अलग-अलग units होंगी जितनी units आप consume करते जाएंगे उनको हम add करते जाएंगे और उससे हमारी total utility आ जाएगी so यह हुआ total utility अब साथ में अगर हम marginal utility भी देखते हैं marginal देखिए marginal इसका मतलब क्या है पहले तक जितनी मिली और आने वाले तक जितनी मिली इन दोनों के बीच में जो gap रहा वह मैं आरे marginal होगा मतलब first और second commodity के पीच में जो हुआ वह मेरा marginal है second और third के बीच में जो आ हुआ वह मेरा marginal है तक का आप टोटल निकाल लो और उससे पहले तक का याने कि एन माइनस वन तक का टोटल निकाल लो उन दोलों को माइनस अगर आप कर दोगे तो आपके पास में उस कमोडिटी का मार्जिनल यूटिलिटी आ जाएगा ठीक है क्या लिखा हुआ है इडिशन मेड टूटल नया प्रोडक्ट यूज करते जाओंगा मेरे टोटल यूटिलिटी में एड होते जाएगा ओके ठीक है और क्या लिखा हुआ है माजिनल यूटिलिटी इक्वल्स टू अडिशन मेड टूदर टूटल यूटिलिटी वही बोल रहा है यह बी कि एडिशन है यह टोटल हो गई हमारी क्या एक्वेशन एक्वेशन में क्या समझना है हमको कुछ नहीं मुन हमको पता है क्या है माजिनल यूटिलिटी ऑफ दे एंथ यूनिट कोई भी नंबर आफ यूनिट की यानि कि हमारे एग्जांपल में देखे तो जैसे 7th क्यूब की अगर मुझे माजिनल निकालनी है तो मैं क्या करूंगा मैं लूँगा M U 7 इक्वास्टो टी यू7 यानि कि 7th यूनिट तक टोटल यूटिलिटी कितनी हो चुकी है अभी तक ओके ती यून क्या होगा टोटल यूटिलिटी ऑफ दे एंथ यूनिट ओके और टी यू एन माइनस माइनस वन मतलब क ने डाग कि एक्वजामपल ले और इसको समझे एक तरफ में रहता हो टोटल ूटिलिटी और दूसरी तरफ में रहता हूं मार्जिनल यू पाल चींब ठीके और यहां पर मैं रखता हूं मेरे प्रोड़क्स की cuálनुटी जो कंजィूम करते जा रहा हूं या फी इप्र यूनिट जो मैं कनज्यम करते जा ठीके यह किया है यह एक आइस क्रीम करें है आपने लेना खाना है ठीक, आपने ice creams खरीटते गए एक ice cream, दो ख़ी तीन ख़ी और च्जार ख़ी चार ice cream आपने एक एक बार में कख़कर के खॉय ठीक है जब पहली ice cream खाई नवे तो दोस्तो आपको 20 गा आपको यहां पर बहुत अच्छा satisfaction आया और आपकी इच्छा भी पूरी हो गई ठीक है तो यहां पर marginal क्या हो गया 20 हो गया आगली यूनिट जब आपने खाई 2nd वाली तो आपको यहां पर total कितना यहां पर आपको utility मिली मतलब क्या होगा कि अगर मुझे इस पॉइंट पर मुझे निकालना है मेरा यहां पर marginal 20 था पहले और अभी मेरा मार्जिनल कितना हो जाएगा यह मेरा अगर मुझे निकालना है मेरे पास मैं कैसे निकालूंगा marginal utility so मुझे लेना पढ़ेगा total utility कहां तक की total utility मुझे निकालने पढ़े कि 2 की minus total utility 2 minus 1 यानि की पिछली तक की ठीक है जो क्या है 20 है अभी तक की 30 है तो 10 यह क्या है यह 10 आया है मेरा इसका marginal utility अभी और थोड़ा आगे चलू तो मैंने एक और consume करी तो मुझे सिर्फ 35 ही total utility मिली यहां पर ठीक है तो अब मुझे वापिस यहां पर इस point में marginal कितना मिला मैं कैसे निकालूंगा तक की मेरी total माइनस मेरी पहले तक की total 35 तो इस बार मुझे माजिनल फाइदा जो हुआ है वो सिर्फ फाइव यूटिल्स का ही हुआ है जो पहले 10 का हुआ था ठीक है तो आई होप आपको एक्जांपल समझ में आ गया होगा कि इस एक्जांपल से हम कैसे total और मार्जिनल को समझने की कोशिश कर रहे हैं तो अभी तक हमने total की definition देखी मार्जिनल की definition देखी दोनों में हमने क्या देखा है कि किस तरीके से इनको हम मेजर कर सकते हैं राइट मार्जिनल को हम एक बार और देखते हैं जिससे आपको यहां पर function समझ में आ जाएगा पूरा लेट सी दोस्तों यहां पर हमने क्या देखा है अभी तक हमने देख लिया है definitions टोटल और मार्जिनल यूटिलिटी की अब हमको जो लास्ट टॉपिक इस वीडियो में समझना है वो है assumptions येस आखिरकार ये assumptions क्या होते हैं और assumptions की जरूरत क्यों पड़ी है सर आपने बोला कि marginal utility आपको हम समझाएंगे ठीक है सर आपने marginal हमको क्या बताया कि अगर मैंने इस unit को consume करते है time तक जितनी मुझे satisfaction मिली है वो और साथ में last unit तक जो मुझे satisfaction मिली है वो उन दोनों क अगर में difference निकालते हैं हम तो हमको मिलता है marginal unit मतलब जैसे जैसे में एक एक unit आगे की consume करते जाता हूं वैसे वैसे मेरा total utility increase होते जाती है और total utility में add-on होते जाता है next unit का marginal फिर add-on होते जाता है next unit का marginal इस तरीके से मेरा marginal एक एक unit का निकलते जाता है और मेरा total utility बढ़ता जा इससे हमको एक बात समझ में आई है कि marginal utility जो है वो यहाँ पर decrease होती जाती है जैसे मैंने आपको बताया था अभी कि जब आपने एक ice cream खाया तो आपको पहला ice cream खाके आपको 10 level का satisfaction मिला दूसरे को खाके आपको 8 का मिला तीसरे को खाके आपको सिर्फ 6 का मिला और चौते खाके के तो आपको मिलकुल भी satisfaction नहीं मिला बराबर है तो ये तो हर unit की marginal utility है total utility क्या हो रही दोस्तो 10 हुई फिर 18 हुई फिर 18 प्लस 6 24 हुई और 24 हुई बस यहां आके मैं रुख गया अब इसके बाद में एक भी ice cream नहीं खा सकता अगर मैंने 5th ice cream और खाई बराबर है तो यहां पर क्या होगा मेरी total utility जो है वो धीरे धीरे कम होती जाएगी मेरा satisfaction तो खतम हो जाएगा और मुझे यहां पर vomit होना start हो जाएगी मुझे मेरी तबियत खराब हो जाएगी so let's say मेरा जैसे ही यहां पर 22 मतलब कि मेरी utility अब decrease होती जा रही है यह मैं assumption बताने से पहले आपको कुछ चीज़े वापस clear कर रहा हूँ अगर हम formula यहां पर लगाते हैं तो कैसे लगाएंगे देखिए total utility का formula हमने क्या देखा था mu1 plus mu2 plus and so on so total utility हो क्या रहा है mu1 mu2 18 हो गया फिर mu3 किया तो 24 हो गया फिर mu4 किया 0 तो 24 पे खड़े राइट फिर मैंने minus में है देखे मेरा so 24 plus mu5 करूँगा तो minus 2 तो 22 पे आ जाओँगा राइट यह formula से एकदम सही बैट रहा है ठीक है अगर मैं marginal utility का formula लगाँ तो so marginal utility किसी एक commodity का निकलता है let's say हम निकालते है third का बराबर है so mu3 का मुझे निकालना है mu3 का यहाँ पर marginal utility निकालने के लिए मुझे mu3 यानि कि third unit तक मेरा total utility कितना था मेरा total utility है 24 चीक है so total utility of 3 minus total utility of 3 minus 1 मदब previous unit की चीक है so यह है 24 और यह कितनी है second unit तक 18 तो यह मेरी कितनी हो जाएगी 6 क्या आपकी mu3 6 ही है आपके पास में हो सकता है कि यह unit ना हो 6 ना दी गई हो आपको बराबर है या फिर आपके यहाँ पर total utility गायब कर दी हो तो आपको फिर वह पता करना पड़ेगा आपको बताना पड़ेगा कि यह unit क्या है तो आप कैसे निकालेंगे कुछ नहीं problem क्या है problem यह है कि आपको कुछ चीजों को assume करके चलना पड़ेगा अब यह assume करके हमें क्यों चलना पड़ रहा है आईए देखते हैं यहाँ पर सबसे पहला assumption जो आपके सामने आया है देखिए वह क्या है rationality मतलब क्या होता है कि consumer is rational मतलब कि वह सही तरीके से पैसा खर्च कर रहा है वह सो समझ के पैसा खर्च कर रहा है उसके पास में जो लिमेटर resources है उसको उससे best outcome निकालना है बेस्ट satisfaction लेना है यह हम assume कर रहा है क्यों सर ऐसा हो हो गया मतलब जो हमारा consumer है वह rational है हम यही सो समझ के चल रहा है और वह अपने limited money को maximum satisfaction के लिए use कर रहा है तो यह बात हुई rationality की ठीक है rationality मतलब है कि यहां पर वह person क्या कर रहा है उसके पास जो limited money है उसके लिए वह maximum जितना भी satisfaction use कर सकता है वह ले रहा है ठीक है यह हमारा पहला assumption है दूसरा assumption का है दोस्तो cardinal measurability cardinal measurability मतलब क्या यही है जो मिलेखे रहा हूं one two three four etc मतलब कि हमने utility को measure करने के लिए यह हमने assume कि है कि हम उसको cardinal numbers के साथ में measure कर सकते हैं मतलब हम उसको numerically बता सकते हैं मैंने आपको यहीं बिला ना पहला आइस्क्रीम खाके मुझे 10 level का satisfaction मिला 10 क्या होता है तो हमने वो cardinal numbers में उनको डाल दिया है वापर तो ठीक है हमने यह भी assume कि कि cardinal measurability है utility के अंदर ठीक है इसका मतलब क्या है कि जैसे जैसे आपने 10 रुपे खर्च करें फिर आपने 30 रुपे खर्च करें फिर आपने 50 रुपे खर्च करें तो हम utility calculate कर रहे हैं उस product की कि consistency of mu of money भी यहां पर रखा गया है ठीक है और चौथा यहां पर assumption क्या है चौथा assumption है यहां पर दोस्तों the hypothesis of independent utility इनका कहना है कि total utility क्या है दोस्तों हमने देखा थी m u1 plus m u2 etc इस तरीके से बराबर मतलब सारे अलग अलग commodities का sum up करने के बाद में total utility मिलता है तो यहां पर इन्होंने एक चीज को miss किया है या फिर ignore किया है that is called complimentary of goods between each other मतलब कि दो goods एक दूसरे के साथ में complimentary भी हो सकते हैं तो वह क्यों साथ में use किये जाएंगे या फिर वह एक दूसरे की utility इतनी क्यों होगी राइट तो वह यहां पर ignore किया गया है बस बोला गया कि independent utility हर किसी की अपनी अपनी एक utility होती है तो वह होना ही चाहिए ठीक है तो उन सब को add करक है numeric values में हम money की जो mu है margin utility को constant रख रहे हैं और हम independent utility के hypothesis को follow कर रहे है यह सब करने के बाद में हमारा इस पूरे वीडियो के अंदर हमने क्या किया है हमने total utility marginal utility और assumptions को यहां पर discuss कर लिया है अब next video के अंदर हम क्या करेंगे दोस्तों जो हमारा law है diminishing marginal utility हम उसको discuss करेंगे ठीक है वहाँ पर हम वह discuss करेंगे उसके साथ में graph और उसका schedule भी देखेंगे और इस law के limitations क्या है उसको समझेंगे next video के अंदर तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही thank you for watching the video I hope आपको वीडियो पसंद आ रहे होंगे अगर आ रहे हैं तो कि अग्यों रहे हैं प्लीड़ और एक हैं यहाँ आ रहे हैं तो दोस्तों आपटर और तोस्तों बग्री है